शुपदास्तु सदा देवी सकंद माता यशस्विनी पहाडों पर रहकर सांसारिक जीवों में नवचेतना का निर्मान करने वाली सकंद माता. नवरात्री में पाँचवे दिन इस देवी की पूजार्चना की जाती है. कहते हैं कि इनकी कृपा से मूर भी ज्यानी हो जाता है. सकंद कुमार कार्थिके की माता के कारण इन्हें सकंद माता नाम से अभिषित किया गया है. इनके विग्रा में भगवान सकंद बालरूप में इनकी गोध में विराजित है. इस देवी की चार भुजाएं हैं. इनकी उपासना से भक्त की सारी इच्छाएं पूरी हो जाती है. भक्त को मोक्ष मिलता. है सूर्य मंदल की अधिश्ठात्री देवी होने के कारण इनका उपासक अलौकिक तेज और कांतिमय हो जाता है. आता मन को एकाग्र रखकर और पवित्र रखकर इस देवी की आराधना करने वाले साधक या भक्त को भवसागर पार करने में कठिनाई नहीं आती हैं. उनकी पूजा से मोक्ष का मार्क सुलब होता है. यह देवी विद्वानों और सेवकों को पैदा करने वाली शक्ती हैं यानी चेतना का निर्मान करने वाली कहते हैं. कहते हैं कालिदास द्वारा रचित, रगुवन्शम महाकाव्य और मेगदूत रचनाए सकंदमाता की कृपा से ही संभव हुई. वीडियो पसंद आए तो लाइक करे चैनल सब्सक्राइब अवश्य कर ले बेल आइकन प्रेस करके आल पर सलेक्ट कर ले.